पहले हमें दो मीटर कपड़े को इस तरीके से फैला लेना है। अब हमें एक साइड से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। अब हमें लंबाई माप लेनी है। इकतीस इंच हमने लंबाई ली है और इस तरीके से निशान लगा के बाकी बचे हुए कपड़े को हमें कट करके निकाल लेना है। इस तरीके से हमारा कपड़ा कट गया है। ये हमारा खुला हुआ पार्ट है, इस साइड से हमारा बंद हुआ साइड है। अब हमें इस तरीके से तेरह इंच पे निशान लगा लेना है। इस तरीके से हमने तेरह इंच पे निशान लगाया है। दस इंच तक हमें इसी तरीके से नाप लेके निशान लगा लेना है। अब हमें इस निशान को इस तरीके से मिला लेना है। हल्की सी गहराई का शेप देते हुए हमें इस निशान को मिला लेना है। अब इसी निशान पे हमें कटिंग कर लेनी है। ये हमारे आसन की कटिंग हो गई है। अब मोड़ी की साइड हमें तेरह इंच पे निशान लगाना है। ये देखिए हमने तेरह इंच इधर से माप लिया है। अब यहाँ पे हमें निशान मार्क कर लेना है। ये निशान हमने लगा लिया है। अब इस निशान को आसन के निशान से हमें मिला लेना है। अब इसी निशान को हमें कट कर लेना है। अब हमें इस कपड़े को इस तरीके से खोल लेना है। अब हमें इस साइड सिलाई लगानी है और बॉटम साइड भी सिलाई लगानी है।
ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब हमें एक धागे को पकड़ के इस तरीके से खींचना है। ये देखिए एक धागे को इस तरीके से खोल के एक ही पकड़ के खींचना है। हल्की सी हमें इसमें चुन्नट चाहिए है, होती है तो हमें आसन की साइड में हमें थोड़ा ही चुन्नट लगाना है। देखिए इस तरीके से चुन्नट लगाने के बाद हमें 22 इंच माप लेना है, जिससे हमारा 22 इंच आए। अब हमें मोड़ी की साइड हम ऐसे ही चुन्नट लगा लेना है। चुन्नट लगाने के बाद हमें तेरह इंच माप लेना है। उसी नाप से हमें एक पट्टी कट कर लेनी है। आप पट्टी में कोई लेस वगैरह भी ले सकते हैं। पट्टी की चौड़ाई हमने चार इंच ली है। अब इस तरीके से हमें रख के सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब ऊपर की साइड हमें ऐसे करके सिलाई लगा लेनी है। अब इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली है। दूसरे पार्ट को ऐसे ही बना लेना है। अब इस पे उल्टा करके हमें रख के अब आसन को हमें सिलाई लगानी है। इस तरीके से दोनों साइड हमें आसन में सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए हमने दोनों साइड आसन में सिलाई लगा ली है। अब इस तरीके से दोनों पैरों को अलग करके हमें सिलाई लगानी है। आसन से लेके मोड़ी तक हमें सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए हमने दोनों में सिलाई लगा ली है। अब मैं इसको सीधा करूँगी। ये हमने सीधा कर लिया है इसको। अब हमने बेल्ट के लिए कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई छः इंच है।
लंबाई बाईस इंच है। अब दोनों साइड हमें सिलाई लगा लेनी है। अब हमें सिलाई लगानी है दोनों को पकड़ के इस तरीके से। ये देखिए सिलाई हमने लगा ली है। सिलाई को ऊपर की साइड मतलब सीधी की साइड हमारी होनी चाहिए। अब हम इस तरीके से उस पर मोड़ के सिलाई लगाएँगे। ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है। इस तरीके से हमारा अफगानी सलवार तैयार हो गया है।